दोस्तों, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ? ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ 'ਚ। सो गाइस, आज की इस वीडियो में जैसे आप थंबनेल पे देख के आए होगे, इस वीडियो में हम क्या बात करेंगे, बात करेंगे study Grant की LPU में कि study Grant क्या होता है, है ना, क्या सब। तो अगर चैनल पे नए हो तो सबसे पहले कर लो चैनल को सब्सक्राइब। उसके बाद ये वीडियो उन बच्चों के लिए जो अभी ट्वेल्थ के एग्जाम देने वाले हैं, है ना, और आई I T J E E mains की तैयारी कर रहे हैं, या ऐसे बच्चे जो आई आई एम्स में MBA करने की तैयारी कर रहे हैं, है ना, या इंटीरियर डिज़ाइनिंग, पूरा पूरा वीडियो में बताऊँगा। जो ऐसे बच्चे हैं ना जो अभी ट्वेल्थ पास करने वाले हैं, उनके लिए बच-, बच्चों के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल रहेगी। क्यों रहेगी वो जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखो और चैनल को कर, करके रख लो सब्सक्राइब, सब्सक्राइब। तो इस वीडियो में हम जो बात करेंगे, सबसे पहले आपको मैंने लिंक दिया है कि study Grant का लिंक क्या है, L P U dot in slash study grant आप सर्च करेंगे तो आपको सीधा डायरेक्टली उस लिंक के ऊपर पहुंच जाएंगे, मतलब उस पेज के ऊपर पहुंच जाएंगे जहां से मैं अभी आपको सारा कुछ एक्सप्लेन करूंगा। सबसे पहला पॉइंट जो हम डिस्कस करेंगे कि what is LPU study Grant, how to get study Grant, benefits of LPUNEST क्या है, study Grant के बेनिफिट्स क्या है, how to apply for study Grant, है ना, या LPUNEST में, उसके बाद कॉलेजेस जो study Grant के अंदर आते हैं, study Grant का प्रोसेस क्या है। तो ये सारी चीज़ें हम बहुत ही ज़्यादा डिटेल में डिस्कस करेंगे। कहाँ से करेंगे, वेबसाइट से करेंगे। वेबसाइट का लिंक मैंने सीधा डिस्क्रिप्शन में आपको दिया हुआ है ना, मतलब यहाँ भी मिला है आपको, लिखा भी हुआ है। तो हम गूगल के ऊपर जाएंगे, गूगल के ऊपर LPU सर्च करेंगे। जैसे ही LPU सर्च करेंगे, LPU के ऊपर क्लिक करेंगे, वेबसाइट है ना, वेबसाइट खुल जाएगी। वेबसाइट के ऊपर सबसे ऊपर आप देखेंगे ना, LPUNEST का जो एग्जाम है ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, वो आपको भी बताता हूँ। तो यहाँ पे आप यहाँ पे साइड में क्लिक करेंगे तो study Grant, ये रहा आपका study Grant का पेज। तो अगर आपको लिंक से नहीं खुल रहा है, कुछ नहीं मिल रहा, तो आप वेबसाइट से ऊपर भी सीधा आ सकते हैं। तो ये खुल गया आपका get a study Grant of lakh one lakh rupees per student. सबसे पहली बात आती है, अब ये study Grant भैया है क्या चीज़। तो जो study Grant ये है कि अगर आप LPU में LPUNEST का एग्जाम देते हो, LPUNEST का एग्जाम देने से अगर आप LPUNEST के एग्जाम में टॉप करते हो, टॉप पर आते हो, और उसके बाद जैसे अभी आपका जेईई मेंस के एग्जाम होंगे, जेईई मेंस में आ-, आपकी एडमिशन किसी भी एनआईटी में या आईआईटी में होती है, और वहाँ पे अगर आप टॉप टेन बच्चों में आते हो और LPUNEST में भी आप टॉप हो, टॉपर हो, वहाँ पे भी टॉपर हो, तो आपको 1 लाख रुपीस LPU देगा। कहाँ पढ़ने के लिए, आईआईटी में पढ़ने के लिए, एनआईटी में पढ़ने के लिए। तो study Grant का मतलब तो ये है। तो अब अगली बात आती है LPUNEST क्या है। LPUNEST क्या है, एक Scholarship एग्जाम है LPU का। LPU क्या है, Lovely Professional University. LPUNEST आपको देना है Lovely Professional University में, ठीक है। यहाँ से इसके अब LPUNEST के फ़ायदे क्या है। LPUNEST का फ़ायदा ये है कि सबसे पहले आपको मिल रहा है study Grant 1 लाख रुपीस का। दूसरी बात आती है, आपको मिलता है LPU में एडमिशन का मौका, LPU में Scholarship है ना। LPU में अगर जैसे LPUNEST का एग्जाम देते हैं, LPUNEST के मा-, आपके अच्छे मार्क्स आते हैं तो आपको LPU में भी Scholarship मिलती है। अगर बाई चांस आपके एनआईटी या मतलब किसी आईआईटी में एडमिशन नहीं होती, आपको एक प्राइवेट कॉलेज में पढ़ना पड़ेगा, तो उस प्राइवेट कॉलेज में आपको LPUNEST के थ्रू ही जो Scholarship मिलेगी उसमें आप मतलब कि आईआईटी और एनआईटी से भी कम फीस में LPU में पढ़ पाएंगे। तीसरी चीज़ ये है कि अगर आपको LPU में एडमिशन लेनी है तो ये वहाँ का कंपलसरी एग्जाम है ही, तो LPUNEST का एग्जाम तो ये है। तो अब उसके बाद हम बात करेंगे study Grant क्या था। तो पहला पॉइंट मैंने आपको बता दिया, what is study Grant. Study Grant ये है कि अगर आप LPUNEST में टॉपर हो और बाद में आपकी एडमिशन किसी भी एनआईटी या आईआईटी में होती है तो आपको LPU 1 लाख रुपीज़ देगा पढ़ने के लिए। उसके बाद आती है कि how to get, how to get L ये दिस Study grant in LPU. तो आपको सबसे पहले क्या करना होगा, अभी के अभी जल्दी से जल्दी LPUNEST का एग्जाम का फॉर्म फिल करना होगा। फॉर्म फिल करके आपको LPUNEST का एग्जाम देना पड़ेगा और उसमें आपको टॉप मतलब बहुत अच्छे मार्क्स ला के रख लेने होंगे। उसके बाद आप अपनी नॉर्मल वही तैयारी करते रहिए, जेईई मेंस की एग्जाम देंगे। बाकी आपको पूरा प्रोसेस बताता हूँ। लेकिन अभी LPUNEST के एग्जाम के लिए आप कैसे रजिस्टर कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस लिंक के ऊपर आप क्लिक करके अपनी डिटेल्स वगैरह भर के आपका एक LPU का, LPU का मतलब कि आप क्या बन जाएगा, अकाउंट बन जाएगा। अकाउंट में जाके LPUNEST के लिए आप रजिस्टर करेंगे, एग्जाम की अपनी टाइम और डेट और एग्जाम सेंटर बुक करेंगे। पहले LPUNEST का एग्जाम घर पे होने लग गया था कोविड की वजह से, लेकिन अब से फिर से सेंटर बेस्ड एग्जाम शुरू हो चुके हैं। तो आपको वहाँ पे अपना टाइम और डेट और ये सेंटर सिलेक्ट करना है कि कहाँ पे जाके आप LPUNEST का एग्जाम देंगे। उसके बाद आपको एग्जाम दे के आना है, एग्जाम के मार्क्स आपके आ जाएंगे, रिजल्ट आ जाएगा, उसको आपको संभाल के रख लेना है बस ऑनलाइन ही, मतलब कोई प्रिंट करके नहीं रखना, लेकिन ऑनलाइन ही आपको अपना आईडी पासवर्ड सब संभाल के रख लेना है। अब ये study Grant किस किस को मिलता है, तो इंजीनियरिंग में किस किस को मिलता है, इंस्टीट्यूट एनआईटीज़ और एनआईटीज़ में प्रोग्राम बीई बीटेक के लिए टॉप 500 स्टूडेंट्स ऑफ LPUNEST, उनको मिलेगा 1 लाख रुपीज़। मतलब जो टॉप 5 जो एग्ज़ाम देंगे, LPUNEST का एग्ज़ाम देंगे बीटेक फील्ड में, बीटेक फील्ड सिलेक्ट करके जो टॉप 500 स्टूडेंट्स आएंगे, जिनके स्कोर फाइव टॉप 500 में आएंगे, उन सबको मिलेगा 1 लाख रुपीस study Grant पढ़ने के लिए एनआईटीज़ और एनआईटीज़ में। In case there is clash, अगर अब, अब आपका क्लैश होता है किसी के साथ, जैसे अब आपके मार्क्स वगैरह में क्लैश होता है, तो उसके लिए भी पूरी कंडीशन गिवन है, ठीक है। In case of any clash for the grant in the eligible beneficiary better score in LPUNEST will be consider. जैसे अभी आप कहेंगे ना कि दो बच्चे हैं जिनका मतलब स्कोर सेम है, जैसे आईआईटी के एग्ज़ाम में दोनों का स्कोर सेम है, मेरे भी 400 हैं, दोनों भी 400 हैं, तो किसको फ़ायदा मिलेगा, जिसके मार्क्स LPUNEST में ज़्यादा होंगे उसको study Grant मिलेगा। उसके बाद अगर फिर भी क्लैश होता है कोई, तो जिसके टॉप 3 सब्जेक्ट्स में ज़्यादा मार्क्स होंगे तो उसको study Grant मिलेगा। अगर क्लैशेस होते हैं, इनकी बात आ रही है कि जैसे टाई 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 होता जा रहा है, अगर फिर भी टाई होता है तो जिनके टॉप 2 सब्जेक्ट्स में आएंगे अच्छे मार्क्स उसको study Grant दी जाएगा। अगर फिर भी फिर भी मतलब अगर क्लैश हो जाता है कि टॉप 2 में भी सेम मार्क्स आ गए, तो उसके बाद जो सबसे एल्डेस्ट होगा उसको मिल जाएगा study Grant. तो ये क्लैशेस के भी दे रखे हैं। उसके बाद जो मैनेजमेंट के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं ना, जैसे MBA की तैयारी कर रहे हैं, तो जिसकी एडमिशन बाद में आईआईएम में होती है तो उसको मिलेगा 1 लाख रुपीज़ study Grant, ठीक है, जिसकी MBA के में 1 इसमें होती है। अब यहाँ पे कौन कौन से कॉलेजेस इसके अंदर आते हैं, जैसे यहाँ पे देखेंगे ना, दोबारा इसके ऊपर इंजीनियरिंग के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ, इसके ऊपर क्लिक करके व्यू इंस्टीट्यूट लिस्ट, तो ठीक है, आईआईटी बॉम्बे, धनबाद, ये सब, ये वाराणसी, तिरुपति, इन आईआईटीज़ में जिसकी भी एडमिशन होगी उन सबको मिलेगा study Grant. और जो एनआईटीज़ इसके अंदर आते हैं वो कौन सा है, भोपाल, गोवा, जमशेदपुर, पुरी, है ना, यहाँ पे सूरत, सिक्किम, पटना, ये सारे, ये जो हैं एन आई टीज़ जिसमें आपको स्टडी एडमिशन पे अगर आपकी एडमिशन अगर आपकी एडमिशन इस किसी एन आई टी में हो, इस इस आई टीज़ में होती है और इस एन आई टीज़ में होती है तो आपको study Grant मिल जाएगा टॉप 500 बच्चों को। उसके बाद मैनेजमेंट में जिन बच्चों की एडमिशन इन वाले आई एम्स में होगी उनको मिल जाएगा study Grant 1 lac रुपीज़ का। उसके बाद जो डिज़ाइन जिनकी एडमिशन इनमें एन आई टी में इन सब में होती, कॉलेजेस में होगी, है ना, उनको भी मिल जाएगा study Grant. तो यहाँ पे list of N I N I N I F Ts, N I Ds and I I Ts, तो ये सारी लिस्ट आप जाके चेक कर सकते हैं। उसके बाद जो होटल मैनेजमेंट के बच्चे हैं उनको भी अगर इन वाले उनके कॉलेजेस इन जगह इन आई एच एम्स में उनकी एडमिशन होती है तो उनको मिल जाएगा LPU से study Grant. तो LPUNEST देने का तो यार देखो बहुत अच्छा फ़ायदा है। तो अब जो LPUNEST की फ़ीस वगैरह होती है वो भी आपको बताता हूँ, लेकिन है ना about LPUNEST study grant fifth edition आप ये पढ़ सकते हैं इंस्टीट्यूशन। यहाँ पे भी आप जाके प्रीवियस अवार्ड्स भी दे सकते हैं कि पिछले साल किन किन बच्चों को मिला है। तो ये था जो सुनीत रॉय कमरा इंजीनियरिंग में, ये इसकी एडमिशन हुई है आईआईटी दिल्ली में 2021 में, तो इसको 1 लाख रुपीज़ दिया है LPU ने। उसके बाद आर्यन की एडमिशन हुई है आईआईटी दिल्ली में, इसको भी 1 लाख रुपीज़ मिला। तो आईआईटी दिल्ली वाले देख सकते हैं। आईआईटी धनबाद में इसकी एडमिशन हुई है, इसको मिला 1 लाख रुपीज़। तो ये पूरी लिस्ट अटैच है कि जो पिछले साल जिनको भी मिले हैं उन किस किस को मिला है। उसके बाद जिनकी एडमिशन एनआईटी में हुई है, तो ये धर्मनीत कुमार की हुई है एनआईटी अग्रसेन में, इसको 1 लाख रुपीज़ मिला है 2021 में, है ना। ये तो सारी लिस्ट अटैच्ड है, I H M, N I D U, N I F T, इन इन सब बच्चों को मिले हैं यहाँ पे स्टडी ग्रांट्स वगैरह, तो आप देख सकते हैं। उसके बाद बेनिफिट जो मैंने आपको ऑलरेडी बताया, benefits of taking LPUNEST क्या है। एक तो आपको मिल सकता है 1 लाख रुपीज़ का study Grant, और उसके बाद दूसरे आपको एडमिशन मिल सकती है और आपको यहाँ पे Scholarship मिल सकती है। उसके बाद LPUNEST के शेड्यूल्स क्या है यहाँ पे, है ना, सारे आप देख सकते हैं कि कब चल रहा है। LPUNEST का शेड्यूल ऑलरेडी चल रहा है, वो आपको मैं डिटेल में बताता हूँ। उसके बाद प्रोसेस, प्रोसेस क्या रहेगा for availing study grant in fifth edition, तो यहाँ देख सकते हैं। इसके ऊपर जैसे आप प्रोसेस के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ का स्टेप वन आपका रहेगा LPUNEST के लिए रजिस्टर करना है। तो अब जो LPUNEST की फीस रहती है वैसे तो वो रहती है बॉयज़ के लिए five one thousand rupees and girls के लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़, लेकिन नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक गिवन है, अगर आप उस लिंक के थ्रू LPUNEST के लिए रजिस्टर करते हैं तो आपकी जो आपको सीधा फिफ्टी परसेंट फ्लैट डिस्काउंट मिल जाएगा, जिसके बाद आपकी फीस रह जाएगी बॉयज़ के लिए 500, गर्ल्स के लिए 250 रुपीज़। तो देख सकते हैं सिर्फ 500 का फॉर्म फिल करके आपको एग्जाम देना, अच्छे मार्क्स लाने, जिसके बेसिस मतलब 500 का फॉर्म फिल करके अगर आपकी किस्मत अच्छी निकली तो आपकी लॉटरी लग सकती है 1 लाख रुपए की। वो आपकी मेहनत के ऊपर डिपेंड रहेगी आप कैसे देखते हैं। उसके बाद आपको LPUNEST के एग्जाम देना पड़ेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे candidate has to take admission in any of the selected institute, है ना, वेबसाइट, मतलब कि वही जो आपको मैंने बताया किसी भी आईआईटी या एनआईटी में एडमिशन लेना है। उसके बाद log in to LPUNEST portal with your register email ID, है ना, password, click on study grant tab which will visible first week of August. अभी अगर आप एग्जाम देके रख लेंगे, लेकिन ये जो study Grant वाली टैब आएगी ये कब आएगी, अगस्त में जाके आएगी। तो वहाँ पे आपको अगस्त में अगर आपके मार्क्स अच्छे आते हैं तो study Grant वाली टैब में जाके वहाँ पे आपको अपने डिटेल्स, इंस्टीट्यूट का नाम, अपना रिजल्ट कार्ड, सारे प्रूफ वगैरह सबमिट करने हैं, अपलोड द स्कैन, है ना, कि सिलेक्ट हुआ हूँ मैं। उसके बाद आपको सबमिट कर देना। उसके बाद आपको रिजल्ट डिक्लेरेशन होगा, वेरिफिकेशन होगी सारी डॉक्यूमेंटेशन की, और आपको study Grant का मैसेज आ जाएगा, मतलब मेल, डॉक्यूमेंट, ये सब आपका नाम वगैरह आ जाएगा कि आप study Grant के लिए सिलेक्ट हुए हो या नहीं हुए, है ना। तो ये सारा प्रोसेस रहेगा आपका, लेकिन आपको LPUNEST का एग्जाम दे के रखना पड़ेगा।
ये पिछले साल के रिजल्ट्स वगैरह है 2022 के जो अभी रिजल्ट डिक्लेयर हुए हैं ना, देख, देख सकते हो आपकी ये 2022 के सारे। नमन भारद्वाज की आईआईटी गुवाहाटी में हुई है, है ना, संजत गुप्ता की आईआईटी रोपड़ में हुई है, वाराणसी, उसके बाद एनएचयू दिल्ली, आईआईटी बॉम्बे, है ना, इन सब में जिन जिन की एडमिशन हुई है 2022 में, इन सबको study Grant मिला है। तो आप भी अपनी किस्मत आजमा सकते हैं, अगर आप पढ़ने में अच्छे हैं तो आपको ये फॉर्म वगैरह ज़रूर फिल करना चाहिए। बेनिफिट्स ऑफ LPUNEST बता दिया, how to apply LPUNEST बता दिया, कॉलेजेस फॉर study Grant बता दिया, study Grant का प्रोसेस बता दिया। अभी आपको LPUNEST की थोड़ी डेट्स वगैरह बता देते हैं ना, यहाँ पे LPUNEST का क्या शेड्यूल रहेगा, कब है। LPUNEST ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। फॉर्म आपको कैसे फिल करना है नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस लिंक के जाके आपको फॉर्म वगैरह फिल कर लेना है। जैसे हम यहाँ पे बीटेक का फिल कर लेंगे, है ना, तो ये सारा आपको ठीक है। एडमिशन टेस्ट है, शेड्यूल फर्स्ट फरवरी से दस फरवरी चल रहा है। एंट्रेंस टेस्ट होगा आपको, ये आपका घर पे नहीं होगा, अभी आपको एग्जाम सेंटर में जाके देना पड़ेगा एग्जाम। तो आई होप आपको मैंने सारी इन्फॉर्मेशन दे दी हो LPUNEST के बारे में भी, study Grant के बारे में। फिर भी कोई डाउट है स्टडी ग्रांट्स के बारे में, नीचे डिस्क्रिप्शन में अ, सारे लिंक्स वगैरह भी दे दूंगा, कमेंट्स वगैरह में पूछ सकते हो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं ऐसे अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।